Hello everyone, I am Jayashree Pokhariya, biology lecturer from GGIC Jalna. Dear students, आज हम बात करने वाले हैं कक्षा बारह जीव विज्ञान के थर्ड चैप्टर Human Reproduction यानी मानव जनन के बारे में। स्टूडेंट्स, अपने पिछले वीडियो में, वीडियोस में और पिछले चैप्टर में हमने जाना कि पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन किस प्रकार संपन्न होता है। आज हम इस चैप्टर में मानव जनन में लैंगिक मानव जनन में लैंगिक जनन की प्रक्रिया के अंतर्गत कैसे कोई नया जीव बनता है, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। बच्चों, हम सभी जानते हैं कि मानव एक लिंगी प्राणी होता है और जरायुज प्राणी भी होता है, यानी इसमें नर और मादा युग्मक अलग-अलग जीवों में बनते हैं और निषेचन के बाद यह नवजात शिशु को जन्म देते हैं। अब हम यहाँ पे सबसे पहले जान लेते हैं कि मानव जनन की क्रिया के अंतर्गत कौन-कौन से चरण होते हैं। इसको हम एक फ्लो चार्ट से समझने की कोशिश करेंगे। ये फ्लो चार्ट इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि एक तो आपको इससे पता चल जाएगा कि इस चैप्टर में हमने किन-किन चीज़ों को पढ़ना है, किन-किन तथ्यों को जानना है। इसके अलावा भविष्य में भी आप शॉर्ट ट्रिक से, शॉर्ट तरीके से मानव जनन की प्रक्रिया को समझ और समझा पाएँगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले युग्मक जनन की प्रक्रिया में सबसे पहले, सॉरी, जनन की प्रक्रिया में सबसे पहले होता है युग्मक जनन। युग्मक जनन यानी इसमें नर युग्मक और मादा युग्मक बनते हैं। नर युग्मकों को मनुष्यों में शुक्राणु कहते हैं और मादा युग्मक अंडाणु कहलाते हैं। दूसरा है वीर्य सेचन। वीर्य सेचन का, का वीर्य सेचन होता है कि शुक्राणुओं को मादा के जनन मार्ग में स्थापित करना, किसके द्वारा? सेक्सुअल इंटरकोर्स के द्वारा। इसके बाद नर और मादा युग्मकों का जब संलयन होता है तो उसे निषेचन कहा जाता है, हमें ज्ञात है। निषेचन के बाद युग्मनज बनता है। युग्मनज के बाद युग्मनज में होने वाली विशेष समसूत्री विभाजन को हम विदलन या क्लीवेज कहेंगे। इस क्लीवेज के कारण युग्मनज मोरुला, ब्लास्टुला और गैस्टुला अवस्थाओं से गुजरता है। विदलन के बाद बनने वाला भ्रूण मादा के गर्भाशय की दीवार से चिपक जाता है, जिसे हम अंतरोपण या इम्प्लांटेशन कहते हैं। इसके बाद ये चिपका हुआ भ्रूण कुछ समय तक मादा के गर्भ में रहता है, जिसे हम गर्भावधि कहते हैं। अलग-अलग जंतुओं में गर्भावधि अलग-अलग होती है और मनुष्य में गर्भावधि 270 दिन की होती है। गर्भावधि का समय पूरा हो जाने के बाद प्रसव की क्रिया होती है, जिस, जिसमें मादा एक नवजात शिशु को जन्म देती है।
चलिए, लैंगिक जनन की प्रक्रिया को और अच्छे से समझने के लिए हमें नर और मादा जनन तंत्रों को भी अच्छे से समझना होगा। ये अब हम नर जनन तंत्र की ओर चलते हैं। मैं आपको सबसे पहले इन चित्रों को दिखाना चाहूँगी। इसमें आप पुरुष जनन तंत्र को अच्छे से देख सकते हैं और इधर भी, ठीक है। इसमें श्रोणी क्षेत्र की आरेखिक काट आपको दिखाई गई है और इसमें पुरुष जन जनन तंत्र की आंतरिक संरचनाओं को दिखाते हुए आपको यहाँ पर चित्र दिखाया गया है, ठीक है। अब हम नर जनन तंत्र को समझने का प्रयास करते हैं। इसमें इसके अंगों को चार भागों में बांटकर, ठीक है। पहला होता है मुख्य जनन अंग, जिसमें एक जोड़ी जोड़ी वृषण आता है। उसके बाद सहायक नलिकाएं, जिनमें अधिवृषण, वृषण जालिका, शुक्रवाहिकाएं, शुक्रवाहक, स्खलन नलिका, जनन मूत्र नलिका आदि आते हैं। इसके बाद आता है बाह्य जननेंद्रिय, जिसमें कि शिश्न आता है, जिसे हम पेनिस भी कहते हैं। इसके बाद नर जनन अंग में कुछ सहायक ग्रंथियां भी पाई जाती हैं, जैसे शुक्राशय, सेमाइनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्रंथि और बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथि, ठीक है। आपको ये नाम थोड़ा सा याद करने में कठिन जरूर लगेंगे, लेकिन अगर आप चित्र के साथ देखते हुए इनको याद करने की कोशिश करेंगे तो ये बहुत जल्दी आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। अब चित्र के साथ साथ इन अंगों को समझते हुए मानव जनन तंत्र को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमने बात की वृषण की। वृषण मानव जनन जनन तंत्र, नर जनन तंत्र के मुख्य अंग होते हैं। वृषण अंडाकार संरचनाएं होती हैं जो कि सघन आवरण से ढकी हुई होती हैं और वृषण उदर गुहा में नहीं होते हैं, उदर गुहा से नीचे ये लटके रहते हैं, क्योंकि उदर गुहा का तापमान बहुत अधिक होता है, जबकि शुक्राणु को बनने और परिपक्व होने के लिए अपेक्षाकृत कम तापमान की आवश्यकता होती है। अब हम यहाँ पर एक और चित्र देख लेते हैं। इसमें वृषण की काट आपको दी गई है और कुछ और अंग जिनकी बात हम पहले कर चुके हैं वो आपको इसमें दिखाई देंगे। जैसे वृषण में छोटे-छोटे, वृषण के अंदर छोटे-छोटे कक्ष होते हैं जिन्हें हम वृषण पालिकाएं या टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप टेस्टिकुलर लोब्यूल्स को देख लीजिए, जिन्हें हम टेस्टिकुलर लोब्यूल्स कहते हैं।
ये छोटे छोटे कक्ष। इन टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर आपको जो कॉइल्ड स्ट्रक्चर दिख रहा है उसको सेमेनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहते हैं, ठीक है। इनको हम सेमेनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहते हैं। इन्हें शुक्रजन नलिकाएं भी कहते हैं। ये बहुत अति कुंडलित संरचना है या कॉइल्ड स्ट्रक्चर होता है। इसके बाद शुक्रजन नलिका के भीतर के भाग में दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। पहली प्रकार की कोशिका होती है शुक्रजन कोशिका, जिसे मेल जर्म सेल या स्पर्मेटोगोनिया भी कहते हैं, और दूसरे प्रकार की कोशिकाएं होती हैं सर्टोली कोशिकाएं। शुक्रजन कोशिकाएं शुक्राणुओं का निर्माण करती हैं और सर्टोली कोशिकाएं इन शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करने का कार्य करती हैं। अब शुक्रजन नलिकाओं के बाहरी क्षेत्र को अंतराली अवकाश कहते हैं। इनमें अंतराली कोशिकाएं और रुधिर वाहिकाएं होती हैं। अंतराली कोशिकाओं को लीडिंग सेल्स भी कहा जाता है और ये पुंजन एंड्रोजन हार्मोन का स्रावण करती हैं। ठीक है, एक चित्र मैं और आपको दिखाना चाहूंगी। ये ये शुक्रजन नलिकाओं की आरेखी काट है। शुक्रजन नलिकाएं सेमेनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो कि किसके अंदर होती हैं, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स यानी वृषण के अंदर ये होती हैं। इसमें आप देख सकते हैं अंतराली कोशिकाएं, इनके बाहर जो खाली स्पेस होता है वहां पर, और अंदर आप देख सकते हैं शुक्रजन कोशिकाएं स्पर्मेटोगोनिया जो शुक्राणु बनाएंगी और सर्टोली कोशिकाएं जो इन्हें पोषण प्रदान करेंगी। ठीक है, अब आप देख लीजिए इसके बाद क्या होता है कि शुक्रजन जो नलिकाएं हैं वो वृषण जालिकाओं द्वारा शुक्रवाहिकाओं में खुलती हैं। ठीक है, यहां देख लीजिए, ये देखिए, ठीक है, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स जिन्हें हम वृषण पालिकाएं कहते थे, कहते हैं सॉरी, इसके बाद ये वृषण जालिकाओं में खुलती हैं। यहाँ पर ये वृषण जालिकाएं हैं, ठीक है, इस जिन्हें हम रेटे टेस्टिस भी कहते हैं। ये खुलती हैं शुक्रवाहिका में, ठीक है, ये खुलती हैं शुक्रवाहिका में, जिसे वासा इफ्रेंसिया भी कहते हैं। ये फिर ये शुक्रवाहिकाओं के बाद ये शुक्रवाहिकाएं खुलती हैं अधिवृषण में, जिसे हम एपिडिडाइमिस भी कहते हैं। उसके बाद ये एपिडिडाइमिस टेस्टिस से बाहर निकल के वासा डिफरेंशिया के रूप में आगे बढ़ता है, जिसे हम शुक्रवाहक भी कहते हैं। ये शुक्रवाहक उदर के पास आके मूत्रवाहिनी के चारों ओर एक लूप सा बना देता है। देख पा रहे हैं आप, यहाँ एक लूप सा बना देता है। ठीक है, इसके बाद इस लूप में एक नलिका आकर मिलती है, कहां से? सेमाइनल वेसिकल से। ठीक है, एक नलिका सेमाइनल वेसिकल से यहां पर आकर मिलती है, जो कि स्पर्म या शुक्राणुओं को लेकर आती है। इसके बाद ये नलिकाएं इजाकुलेटरी डक्ट के रूप में, ठीक है, इजाकुलेटरी डक्ट के रूप में मूत्राशय में आ जाती हैं, ठीक है। फिर ये मूत्राशय से मूत्र मार्ग में और फिर यहाँ से शिश्न के आगे जो छेद होता है यूरेथ्रल, यहाँ पर तक आ जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए, शुक्रजनक नलिकाएं वृषण जालिकाओं रेटिटेस्टिस के बाद शुक्रवाहिकाओं वासा इफ्रेंशिया में आई, वासा इफ्रेंशिया से अधिवृषण एपिडिडाइमिस, उसके बाद शुक्रवाहक वासा डिफरेंशिया उदर की ओर बढ़कर मूत्राशय के ऊपर एक लूप सा बना देती हैं। उसके बाद शुक्राशय से यहाँ पर एक नली आई जो शुक्राणुओं को लेकर आई थी। उसके बाद ये स्खलनी वाहिनी के रूप में मूत्र मार्ग में चला जाएगा। उसके बाद ये मूत्राशय से होते हुए मूत्राशय मुख एक छोटा सा छेद होता है, वहां से आके स्खलन के लिए फिर ये यहाँ से चल शिश्न से बाहर आ जाते हैं, ठीक है। अब हमने यहाँ पे बात की थी बाह्य जननेंद्रिय, ठीक है, बाह्य जननेंद्रिय यानी पेनिस की। पेनिस के बाहर एक लूज स्किन होती है जिसे फोर स्किन कहते हैं, ठीक है। शिश्न का कार्य क्या होता है? या नर युग्मकों को यानी शुक्राणुओं को मादा तक पहुंचाने का कार्य करता है, जिसे वीर्य सेचन कहा जाता है। सहायक ग्रंथियों का स्राव सेमाइनल प्लाज्मा का निर्माण करता है, जिसमें फ्रक्टोज, कैल्शियम और एंजाइम होते हैं। बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथियों का स्राव ल्यूब्रिकेशन का काम करता है सेक्सुअल इंटरकोर्स के समय। प्रोस्टेट ग्रंथि का स्राव वीर्य का लगभग 15 से 30 प्रतिशत भाग बनाता है और इसका कार्य होता है, प्रोस्टेट ग्रंथि से जो स्राव निकलता है इसका कार्य होता है शुक्राणु की गतिशीलता को बनाए रखना, क्योंकि हम पहले बात कर चुके हैं कि नर में जो शुक्राणु होते हैं वो पूंछ युक्त होते हैं और गतिशील होते हैं। एक पॉइंट यहाँ पर आता है कि सर्टोली कोशिकाएं केवल स्तनधारियों में पाई जाती हैं और मनुष्य में शुक्रजनन हर समय होता रहता है। एक यहाँ पे वीर्य का पीएच कभी-कभी पूछ लिया जाता है, वीर्य का पीएच 7.4 माना जाता है या होता है। और जो वीर्य होता है, वीर्य, उसमें शुक्राणु और जो सहायक ग्रंथियों से निकले हुए स्राव वो सब मिलकर वीर्य का निर्माण करते हैं। आज आपने जो कुछ भी सीखा उसको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप नर जनन अंग, के आरेखी चित्रों को बनाने का अभ्यास करेंगे और आरेखी चित्रों के साथ साथ ही आप इन विभिन्न नामों को याद करने का प्रयास करेंगे, जिससे कि आप नर जनन तंत्र को और अच्छे से समझ पाएँगे। कल हम अपने नेक्स्ट वीडियो में हम मादा जननांग की चर्चा करेंगे और मानव जनन की प्रक्रिया को आगे और समझने का प्रयास करेंगे।